हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं transformer के 25 इंपॉर्टेंट Expected Questions जो कि पिछले 20 वर्षों में Bihar state power holding company limited साथ में DMRC और ट्रेड प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार यहां से इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दो, कर दे दोस्तों। और इस चैनल पर हम आपके लिए ग्रुप डी के स्पेशल तैयारी करवा रहे हैं और इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड Repeated Questions लेकर आने वाला है इस चैनल पे। अगर चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए आज का स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट वीडियो transformer के 25 प्रश्न।
दोस्तों हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है आप देख सकते हैं यहाँ पे, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देख सकते हैं आप कि बकोल्स रिले में माल फंक्शनिंग होता है, इसके कारण क्या है। तो इसका एक्यूरेट कारण क्या है आपको दोस्तों, transformer अत्यधिक ओवर हीट हो जाता है इसलिए माल फंक्शनिंग होता है, इसलिए इसका accurate answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आप देख सकते हैं निम्न में से कौन transformer के लिए प्रतिस्थापन में प्रयोग नहीं होता। तो प्रतिस्थापन में क्या प्रयोग नहीं होता है, तो उत्तेजक का यूज हम लोग प्रतिस्थापन में नहीं करते हैं, इसलिए इसका accurate answer option number D हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास है कि हिस्टेरिसिस ह्रास सबसे कम निर्भर करता है, किस पर निर्भर सबसे कम निर्भर करता है, एम्बिएंट तापमान पर आपका निर्भर करता है, इसलिए इस, इसका accurate answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन transformer एक, तो transformer क्या है दोस्तों, तो एस्थेटिक मशीन है, इसलिए इसका accurate answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एक स्टेप अप transformer के बारे में सही है, तो N S greater than N P ये क्या है, सही है, बाकी जो क्या है आपका इनकरेक्ट है दोस्तों। सिक्स नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि transformer के एडी करंट क्षय से रक्षित करने हेतु कोर को डैश ये बनाया जाता था, किसमें बनाया जाता है, तो कोर को दोस्तों सॉफ्ट आयरन से बनाया जाता है, इसका accurate answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer यदि अधिक दक्षता पर कार्य करता है और उसकी लौह क्षति 500 वाट है तो उसकी ताम्र क्षति भी कितनी होती है, तो जितना लौह क्षति होगी उतना ही क्या होगी, ताम्र क्षति होगी, तो इसलिए इसका accurate answer option number B हो जाएगा दोस्तों। एट नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे दिया हुआ है कि transformer के क्रोड के लेमिनेशन तथा सिलिकॉन इस्पात की पट्टी क्यों प्रयोग किया जाता है, तो इसका एक्यूरेट आंसर हो जाएगा एडी धारा और हिस्टेरिसिस दोनों प्रकार की क्षतियों को घटाने के लिए किया जाता है दोस्तों, इसलिए इसका accurate answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि नाइन नंबर में दिया हुआ है कि transformer की प्रत्येक कुंडलन में उत्पन्न विद्युत वाहक बल निर्भर करता है। तो किस पर निर्भर करता है विद्युत वाहक बल? तो आवृत्ति पर भी निर्भर करता है, लेपट संख्या और आवृत्ति इस पर भी निर्भर करता है, केवल आवृत्ति और अधिकतम चुंबकीय फ्लक्स किस पर निर्भर करता है दोस्तों? तो इसका एक्यूरेट आंसर आप देख सकते हैं ऑप्शन के अनुसार। तो यहाँ पर दिया केवल आवृत्ति पर निर्भर करता है, जो कि केवल आवृत्ति पर नहीं निर्भर करता है। यहाँ पे आवृत्ति, लपेटों की संख्या और अधिकतम चुंबकीय फ्लक्स तीनों पर निर्भर करता है, इसलिए इसका एक्यूरेट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास दोस्तों, transformer के ब्रीदर में प्रयुक्त रासायनिक पदार्थ होता है। तो transformer के ब्रीदर में कौन से रासायनिक पदार्थ प्रयुक्त होता है? तो उसमें क्या होता है? सिलिका जेल होता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि बार बार पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म सिलिका जेल, जेल का रंग होता है, तो सूक्ष्म सिलिका जेल का रंग कैसा होता है दोस्तों? तो नीला होता है, इसलिए इसका accurate answer option number C हो जाएगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में दोस्तों दिया हुआ है कि बकोल्स रिले का प्रयोग डैश में किया जाता है। तो बकोल रिले का प्रयोग हम लोग किसमें करते हैं? तो आपके तेल शीतलित transformer में करते हैं। बकोल रिले का यूज हम लोग तेल शीतलित transformer में करते हैं, इसलिए इसका एक्यूरेट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question है यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों दिया हुआ है मिलान कीजिए। तो यहाँ पे बकोल्ज रिलीज दिया, तो बकोल्ज जीरो यह युक्ति स्वचालित सर्किट ब्रेकर की भांति कार्य करती है, इसलिए ए का क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। एक प्लेजन वेंट क्या है? इसे प्रेशर रिलीज बल्ब भी कहते हैं, option number A. Oil gauge किसको बोलते हैं? तो ऑयल गेज transformer के टैंक में भरे तेल का स्तर दर्शाने वाली युक्ति है। और तापमान मापी क्या है? transformer में तेल के ताप नापने वाली युक्ति है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मिलाकर और इसका ऑप्शन के अनुसार आपका इसका एक्यूरेट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके कुछ न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं transformer से, तो उस न्यूमेरिकल्स को देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं कि किसी transformer के प्रति वोल्टेज फेरो की संख्या छः है और प्राथमिक वोल्ट 110 वोल्ट है। यदि we square equal to पच्चीस वोल्ट हो तो प्राथमिक तथा द्वितीयक वर्तनों की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों इसमें सबसे पहले वोल्टेज की देख लेते हैं, तो छः गुने एक सौ दस इक्वल टू छः सौ साठ हो जाएगा और इसमें परिवर्तन की संख्या कितने हो जाएगी? डेढ़ सौ हो जाएगी। इसका accurate answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक परिणाम मित्र के लिए सही है? तो इनमें से कौन सा परिणाम मित्र के लिए सही है? तो घूर्णन युक्ति ये तो सही नहीं, स्थैतिकी युक्ति ये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि किस प्रकार की धारा पर एक परिणामित यानी transformer कार्य करता है? तो आपके एसी पर दोस्तों कार्य करता है, डीसी पर कार्य नहीं करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कौन सा सिद्धांत transformer के लिए कार्य करने के लिए उत्तरदायी होता है? तो कौन से सिद्धांत पर transformer कार्य करता है दोस्तों? फैराडे की विद्युतीय चुंबकीय इंडक्शन के नियम पर कार्य करता है, इसलिए इसका accurate answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की वोल्टता को transformer में परिवर्तित करता है? किस प्रकार के वोल्टता को? तो इसका आंसर होगा उच्च स्तर से निम्न स्तर में भी ट्रांसफर करता है और निम्न स्तर से उच्च स्तर में भी ट्रांसफर करता है, इसलिए इसका correct answer option number C हो जाएगा दोस्तों। उन्नीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या होगा अगर transformer को डीसी सप्लाई दी जाए। तो अगर डीसी सप्लाई दे दिया जाए transformer में तो उसका वाइंडिंग क्या हो जाएगा, जल जाएगा, इसलिए इसका correct answer option number D हो जाएगा दोस्तों। किस राशि को transformer नहीं बदलता है? तो दोस्तों आपकी शक्ति और आवृत्ति को नहीं बदलता है, विद्युतवाहक धारा और वोल्टेज को बदल देता है, शक्ति और वोल्टेज को, शक्ति और आवृत्ति को नहीं बदलता है दोस्तों, इसलिए इसका correct answer option number C हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि transformer की प्राथमिक वाइंडिंग को क्या कहते हैं। तो transformer की प्राथमिक वाइंडिंग को दोस्तों विद्युत स्रोत से संयोजित करते हैं, इसका correct answer option number A हो जाएगा। बहुत अच्छे transformer की दक्षता कितनी होती है? तो दोस्तों पंचानवे से निन्यानवे परसेंट तक दक्षता होती है, इसलिए इसका correct answer option number D. Next important question है दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं उच्च उच्चयक transformer क्या है? तो जो वोल्टेज के मान को बढ़ा देता है, जिसमें द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक से अधिक होती है, जो करंट के मान को घटाता है, उपयुक्त सभी हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि एक स्टेप डाउन transformer के द्वितीय कुंडलन क्या होता है? तो स्टेप ऑफ डाउन transformer का द्वितीय कुंडलन क्या होता है? तो इसमें क्या होता है, कुंडलन में प्राथमिक कुंडलन की अपेक्षा कम लपेटों की संख्या होती है, इसलिए इसका correct answer option number D हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि वह पदार्थ जो transformer के क्रूड के निर्माण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिलिकॉन इस्पात बोलते हैं, इसलिए इसका correct answer option number B हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इनमें से कौन एक transformer का प्रकार है? तो बेरी टाइप ये भी एक transformer है, सेल टाइप ये भी transformer है और कोर टाइप ये भी एक transformer है, इसलिए इसका correct answer option number D हो जाएगा दोस्तों। और इस चैनल में दोस्तों हम ग्रुप डी का तैयारी करवा रहे हैं, special topic wise expected questions लेकर आ रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट Expected Question के साथ। तब तक के लिए बाय, वंदे मातरम।